हेलो बच्चों, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। बच्चों, आज हम क्लास फिफ्थ का हिंदी में पाठ एक राग की रस्सी पाठ से संबंधित व्याकरण करेंगे। बच्चों, इसमें बात कहने के तरीके, जैसे हम जो बात करते हैं उसके कई कई तरीके होते हैं, वो तरीके के बारे में जानेंगे, विलोम शब्द जानेंगे, व्यक्तिवाचक और जातिवाचक दोनों जो संज्ञाएँ हैं, कुछ शब्द दिए गए हैं उनका, उनको अलग-अलग छांटने का। ठीक है बच्चों, अब हम देखते हैं वीडियो को। सबसे पहले बच्चों हम बात करने के तरीके, जो हम बात करते हैं उसके हम तरीके के बारे में जानेंगे। बात कहने के तरीके, बात कहने के तरीके। अब जो हम बच्चों बात करते हैं उसके हमारे कई तरीके होते हैं। जैसे हमने कहा, ठीक है, नीचे कहानी कुछ उपाय दिए गए हैं, ठीक है, उसी से जैसे हमने बात कह रहे हैं चैन से ज़िंदगी चल रही है। पहले हमने क्या बोला है, चैन से ज़िंदगी चल रही है। इसको जब हम बोलेंगे तो बोलेंगे ज़िंदगी आराम से कट रही है। ठीक है, चैन से ज़िंदगी चल रही है। इसको हम हमारे बात करने के तरीके में होगा कि ज़िंदगी आराम से कट रही है। और दूसरा है बच्चों, होशियारी उसे छूकर भी नहीं गई थी। इसका मतलब होगा वह होशियार नहीं था, वह होशियार नहीं था। ठीक है, तीसरा है बच्चों, मैं इसका हल निकाल देता हूँ, मैं इसके लिए उपाय बता देता देती हूँ। उनकी अपनी चालाकी धरी रह गई, उनकी अपनी चालाकी धरी रह गई। उसे जब हम बच्चे बोलेंगे तो उनकी अपनी चालाकी किसी काम नहीं आई। ठीक है बच्चों, ये तो हमारे बात कहने के तरीके थे। बच्चों, अब हम नीचे कुछ संज्ञाएँ हैं, संज्ञाओं का वर्गीकरण वर्गीकरण हम दो प्रकार संज्ञाओं से कर सकते हैं। वर्गीकरण करेंगे, क्या करेंगे, वर्गीकरण करेंगे। ठीक है, जैसे ये शब्द दिए गए हैं, क्या दिया गया है, ले, ठीक है, दिया है धातु दिया है, शेरवानी दी है, भोजन दिया है, तांबा, खिचड़ी, शहर और वेशभूषा। इस सब का हमें क्या करना है, वर्गीकरण करना है। जैसे यहाँ पे आपको दिया है, ऊपर लिखी हर जातिवाचक संज्ञा के तीन तीन व्यक्तिवाचक संज्ञाएँ खुद सोचकर बनाओ। ऊपर जो बच्चों आपको जातिवाचक संज्ञा दी गई है ना, उससे हमें व्यक्तिवाचक संज्ञा के तीन तीन उदाहरण भी देने हैं।
जैसे अब बच्चों ये हो गया हमारा, ये हमारा हो गया व्यक्तिवाचक और ये हमारा हो गया जातिवाचक, ठीक है। अब इस तरफ में जितने भी शब्द दिए गए हैं ये हमारे क्या है, व्यक्तिवाचक, और इस तरफ में जितने भी शब्द दिए गए हैं ये हमारा क्या हो गया, जातिवाचक, ठीक है। अब उन जो पहले दिए गए थे उसी से हम छांट के इसमें लिखें। जैसे क्या हो गया, ले दिया है, खिचड़ी, शेरवानी और तांबा, ये किस में आ गया है, व्यक्तिवाचक में। किस में आ गया है, व्यक्तिवाचक में। अब यहाँ पे ठीक है, धातु, भोजन, वेशभूषा, शहर, ये किस में आ गया बच्चों, जातिवाचक में। अब जातिवाचक संज्ञा के तीन तीन व्यक्तिवाचक संज्ञा बना। जातिवाचक जो संज्ञा है बच्चों उसके हमें तीन व्यक्तिवाचक संज्ञा बनानी है। अब जैसे हमने जातिवाचक संज्ञा है बच्चों उसके हमने तीन व्यक्तिवाचक संज्ञा बनाई। जैसे आपको आ गया यहाँ पे धातु, क्या आ गया पहले, धातु। अब धातु से हमने क्या क्या बना दिया है, सोना, चांदी, तांबा। क्या बनाया, सोना, चांदी और तांबा, ठीक है। ये तो सब क्या है, जातिवाचक। जातिवाचक से हमने क्या बनाया, व्यक्तिवाचक बना दिया। अब यहाँ पे आ गया बच्चों आपको भोजन। भोजन से हमने क्या बनाया, रोटी, दाल और चावल। अब शहर, शहर से हमने क्या बना दिया, दिल्ली, जयपुर, गाजियाबाद। और वेशभूषा मतलब उससे क्या बनाया हमने, कुर्ता, पैजामा और साड़ी। बच्चों अब हम इसके विलोम शब्द पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे बच्चों, विलोम शब्द पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, विलोम शब्द पढ़ेंगे। पहले हम विलोम शब्द के बारे में भी जानते हैं, ठीक है। विलोम शब्द, विलोम शब्द किसे कहते हैं? इसका उत्तर है, जो शब्द एक दूसरे का उल्टा विपरीत अर्थ देते हैं उसे विलोम शब्द कहते हैं। उल्टा या विपरीत अर्थ। अब जैसे यहाँ पे आप पढ़ेंगे बच्चों, ये सारे क्या हो गया, ये सारे शब्द हैं, ठीक है। और ये सारे शब्द हमारे क्या हैं, ये सारे शब्द हमारे विलोम शब्द हैं, ठीक है। अब इधर हमने क्या दिया है, शब्द, इधर है विलोम शब्द, ठीक है। बिल्कुल उल्टा बताना है। जैसे मैंने बोला सुख, सुख का क्या हो गया बच्चों, दुख। देसी, विदेशी, कोमल, कठोर, अंधकार, प्रकाश, आदि, अंत, स्वामी, सेवक, सुगंध, दुर्गंध। ठीक है बच्चों? अब भी ये सारे हमारे बच्चों क्या हैं? शब्द। क्या है? शब्द। और ये सारे शब्द हमारे क्या हैं? उसके विपरीत अर्थ। ठीक है? ये क्या हो गया? लाभ। लाभ का क्या होता है? हानि। मीठा, खट्टा। मीठा क्या होता है? खट्टा। मालिक, नौकर। सत्य, असत्य। ऊँचा, नीचा। एकता, अनेकता। अंधेरा, उजाला। थोड़ा, बहुत। बच्चों, ये सारे हमारे शब्द और ये सारे हमारे उसके अर्थ। संभव, असंभव, मुश्किल, आसान, खरीदना, बेचना, मारना, बचाना, आदि, अंत, स्वामी, सेवक। बच्चों, अभी आपने पाठ में आए विलोम शब्द भी पढ़े और बात कहने के तरीके भी पढ़े, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक शब्दों का वर्गीकरण भी किया, उनको अलग किया। इन सबको आप अच्छी तरह से अपनी कॉपी में लिखेंगे और उसे याद भी करेंगे। बच्चों, जब भी काम करें साफ और सुंदर करें। ठीक है बच्चों, thank you.